राजनगर के सुराना लेआउट में हुई फोटोग्राफर विनय उर्फ बबलू सैमुअल पुनेकर की हत्या की गुत्थी तो सुलझ गई है, लेकिन गोली मारने वाला युवक अब भी फरार है। पुलिस ने आरोपी की प्रेमिका को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़ी गई युवती मानकापुर निवासी साक्षी ग्रोवर उम्र 35 साल बताई जा रही है। वहीं फरार आरोपी हेमंत शुक्ला उम्र 35 साल आजमगढ़ का रहने वाला है। उसकी तलाश में दो टीमें अलग अलग जगहों पर रवाना की गई है। पुलिस इस मामले में ब्लैकमेलिंग का एंगल खोज रही है। साक्षी मूलतः मध्य प्रदेश की रहने वाली है। तीन वर्ष पहले उसके पति का देहांत हो गया। पति की मौत के बाद वह मायके में रहने आ गई। रिश्तेदार के जिम में साक्षी की पहचान जिम ट्रेनर हेमंत से हुई। साक्षी भी जिम जाती थी और दोनों के बीच प्रेम संबंध बन गए। बताया जाता है कि हेमंत ने उसके सभी ईमेल और सोशल मीडिया अकाउंट का एक्सेस ले लिया था। साक्षी की हर गतिविधि पर वह बारीकी से नजर रखता था। साक्षी और विनय की चैटिंग भी उसने देखी थी। इस वजह से उसे विनय और साक्षी के बीच प्रेम संबंध होने का शक हुआ और शुक्रवार को वह nagpur आ गया था। उसने साक्षी को बताया था कि वह विनय को समझाकर वापस चला जाएगा। उसने विनय से संपर्क किया और शनिवार दोपहर को मीटिंग तय हुई। शनिवार को साक्षी ने भी विनय से दो बार संपर्क किया था। दोपहर साढ़े बारह बजे के दौरान साक्षी ने ही हेमंत को पुलिस लाइन टाकली के रिलायंस पेट्रोल पंप के पास छोड़ा था। वहां से हेमंत पैदल ही विनय के घर पर गया था। दोनों के बीच हाथापाई भी हुई। जांच में खुलासा हुआ कि हेमंत ने दो बार विनय के गले पर पिस्तौल रखकर फायरिंग की थी। एक गोली गर्दन में अटकी और दूसरी पेट में जाकर फंसी थी। हेमंत वापस उसी स्थान पर गया। साक्षी ने उसे अपने दोपहिया वाहन में जीरो माइल के पास छोड़ दिया और हेमंत फरार हो गया। कॉल डिटेल्स के जरिए पुलिस को साक्षी के बारे में पता चला और उसे पूछताछ के लिए हिरासत में लिया गया। साक्षी का कहना है कि हेमंत ने उसे विनय को समझाने की जानकारी दी थी, लेकिन वह उसे गोली मार देगा इसका अंदेशा नहीं था। पुलिस का कहना है कि हेमंत ने गर्दन पर पिस्तौल चिपकाकर फायरिंग की। घर का दरवाजा बंद होने के कारण किसी को गोली चलने की आवाज सुनाई नहीं दी। साक्षी का कहना है कि करीब 10 वर्ष पहले उसकी पहचान विनय से हुई थी। दोनों पुलिस तालाब के पास मॉर्निंग वॉक के लिए जाते थे। इसी दौरान दोनों में दोस्ती हुई थी। विनय के घर की जांच के दौरान पुलिस को भारी मात्रा में निरोध के पैकेट मिले हैं। इसके अलावा लैपटॉप और पेन ड्राइव में अश्लील फोटो भी थे। वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी के अलावा विनय मॉडल फोटोशूट भी करते थे। उनके यहाँ कई युवक युवतियों ने अपना पोर्टफोलियो बनाने के लिए तस्वीर खिंचवाई थी। अश्लील फोटो मिलने से पुलिस अब इस मामले में सेक्सटॉर्शन का एंगल भी खोज रही है। पुलिस को संदेह है कि साक्षी और हेमंत ने मिलकर हत्या की साजिश रची थी। साक्षी इस बारे में कोई ठोस जानकारी नहीं दे रही है, लेकिन वह जानती थी कि हेमंत और विनय के बीच इसके पहले भी विवाद हो चुका है। विनय के इलेक्ट्रॉनिक उपकरण पॉर्न वीडियो और फोटो से भरे हुए थे। हत्या का कारण अब तक स्पष्ट नहीं हुआ है, लेकिन संदेह है कि ब्लैकमेलिंग के चलते ही यह वारदात हुई है। बताया जाता है कि एक वर्ष पहले विनय को धमकी भरे व्हाट्सएप कॉल आ रही थी। हेमंत उन्हें फोन पर धमका रहा था। विनय ने साइबर पुलिस स्टेशन में शिकायत भी की थी। साक्षी सच छुपा रही है और हेमंत अब तक पुलिस के हाथ नहीं लगा है।
एक टीम आजमगढ़ और दूसरी मध्य प्रदेश रवाना हुई है। जल्दी उसकी गिरफ्तारी का अनुमान लगाया जा रहा है। शहर में निरंतर हो रहे मर्डर के मामलों में शहर को झंझोड़ कर रख दिया है, जिसके चलते अब शहर में सशक्त सुरक्षा की आवश्यकता प्रतीत हो रही है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।